Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं reproduction in plant यानी पादप में प्रजनन। जैसा कि आप लोगों को पता है ह्यूमन रिप्रोडक्शन करते हैं, सिमिलरली प्लांट भी रिप्रोडक्शन करते हैं, क्योंकि तभी तो आप लोग देख पा रहे हो, क्योंकि यार प्लांट की भी तो कोई ना कोई लाइफ होती होगी, तो फिर रोज आप लोग इतने सारे प्लांट कैसे देख पाते हो? तो प्लांट भी रिप्रोडक्शन यानी प्रजनन करते होंगे। तो बेसिकली आज हम लोग प्लांट में रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। ह्यूमंस रिप्रोडक्शन कैसे करते हैं, इसके लिए मैंने आप लोगों को दो वीडियो बना दिए, एक male reproductive system, female reproductive system, जहां पर मैंने आप लोगों को ह्यूमन में रिप्रोडक्शन तो एक्सप्लेन किया ही और उनके अलग-अलग ऑर्गन्स के बारे में भी मैंने आप लोगों को बताया। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो थोड़ा सा ये स्टार्ट करने से पहले हम लोग जान लेते हैं कि यार ये रिप्रोडक्शन यानी प्रजनन होता क्या है। तो लेट्स लर्न रिप्रोडक्शन। देखिए आप लोगों को पता है कोई भी नहीं चाहता कि उसकी जो प्रजाति है वो विलुप्त हो जाए, स्पीसीज जो है वो विलुप्त हो जाए। तो इससे बचने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा, रिप्रोडक्शन यानी प्रजनन करना पड़ेगा। जैसे अगर ह्यूमन रिप्रोडक्शन करना बंद कर दे, ठीक है, तो आप लोग देखोगे 70-80 साल बाद में ऐसा होगा कि इस धरती पे ह्यूमन नाम की कोई चीज़ ही नहीं पाई, पाई जाएगी। तो कोई भी नहीं चाहता कि उसकी स्पीसीज यानी प्रजाति विलुप्त हो जाए। तो ऐसा होने से बचाने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा, रिप्रोडक्शन करना पड़ेगा, प्रजनन करना पड़ेगा। अब दोस्तों जो प्रजनन होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। एक होता है असेक्सुअल मेथड, जिसे आप लोग हिंदी में अलैंगिक जनन बोलते हैं। एक होता है सेक्सुअल मेथड, जिसे हिंदी में लैंगिक जनन बोलते हैं। इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है दोस्तों? सेक्सुअल मेथड में दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं। जैसे अगर हम लोग बात करें ह्यूमंस जो रिप्रोडक्शन करते हैं, प्रजनन करते हैं, वो किस प्रकार का मेथड होता है? सेक्सुअल, लैंगिक, क्योंकि वहां पर दो पेरेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है ना। असेक्सुअल यानी अलैंगिक जनन आप लोग किसको बोलेंगे, या अलैंगिक प्रजनन आप लोग किसको बोलेंगे, जहां पर केवल सिंगल पेरेंट की आवश्यकता होती है। जैसे यहां पर आप लोग देख पा रहे हो, ये जो डायग्राम में आप लोग देख पा रहे हो, ये एक एनिमल है जिसका नाम है हाइड्रा, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, देखो इसके यहां पर कुछ बड प्रोड्यूस हुआ कली जैसा, फिर ये अब आप लोग देखना दोस्तों ये ग्रोथ हो के हो के गिर गया, तो एक नया बच्चा बन गया ये। तो इस रिप्रोडक्शन में क्या क्या दो पेरेंट की रिक्वायरमेंट पड़ी क्या नहीं, यहां पर एक ही पेरेंट की रिक्वायरमेंट पड़ी। तो इस प्रकार के रिप्रोडक्शन को, प्रजनन को आप लोग क्या बोलेंगे, असेक्सुअल मेथड यानी अलैंगिक जनन। तो आइए थोड़ा सा हम लोग, उम, डिफरेंस देखते हैं, असेक्सुअल मेथड और सेक्सुअल मेथड में डिफरेंस क्या है। तो सबसे पहला डिफरेंस क्या हो जाएगा, असेक्सुअल मेथड में केवल एक ही पेरेंट होता है, जबकि सेक्सुअल मेथड में कितने पेरेंट होते हैं, दो पेरेंट होते हैं। यहां पर असेक्सुअल मेथड में टाइम और एनर्जी कम लगती है, जबकि वहां पर टाइम और एनर्जी ज्यादा लगती है ना। सेक्सुअल मेथड में आप लोगों का टाइम ज्यादा लगता है, एनर्जी भी ज्यादा लगती है इसमें, है ना, ऑफ स्प्रिंग को प्रोड्यूस करने के लिए, जबकि यहां पर ज्यादा एनर्जी नहीं लगती। जैसे अभी आप लोगों ने पिछली स्लाइड पे देखा, हाइड्रा ने क्या करा, जस्ट एक जो हाइड्रा था ना, जस्ट एक उसने बड बनाया और ये गिर के एक नया बच्चा बन गया। तो यहाँ पर आप लोगों के एफर्ट यानी एनर्जी कम लग रही है। तो अगर टाइम कम लग रहा है तो ये ज्यादा बच्चे कर पाएंगे, ज्यादा ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस कर पाएंगे। तो इनमें जो पॉपुलेशन होती है, जनसंख्या होती है, वो तेजी से बढ़ती है, जबकि यार इसमें काफी समय लगता है। तो अगर इस प्रोसेस में समय लग रहा है तो बच्चे जल्दी जल्दी नहीं बनेंगे, ऑफ स्प्रिंग जल्दी जल्दी नहीं बनेंगे, है ना। तो पॉपुलेशन जो होती है यहाँ पर इंक्रीजेज रिलेटिवली स्लोवर। इसके मुकाबले यहाँ पर क्या होती है, जो पॉपुलेशन इंक्रीज होने की यानी जनसंख्या बढ़ने की जो दर होती है वो क्या होती है, कम होती है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं जो असेक्सुअल मेथड होता है, इट इन्वॉल्व्स लेस वेरिएशन। इसका मतलब क्या है, जैसे देखो, जैसे यहां पर आपको मैंने पिछले स्लाइड में बताया था एक एनिमल है जिसका नाम है हाइड्रा। वो प्रजनन कैसे करता है, इसके यहां पर कुछ कली जैसा प्रोड्यूस होता है जिसे आप लोग इंग्लिश में बड बोलते हैं। तो जब ये टूट के साइड में हो जाता है तो ये एक नया, इसने ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस कर दिया। इस मेथड को आप लोग बोलेंगे बडिंग यानी मुकुलन। तो दोस्तों जो नया हाइड्रा बना या हाइड्रा का जो बच्चा बना उसकी कैरेक्टर कैसी होगी, कैरेक्टर्स कैसे होंगे, बिल्कुल इसके जैसे ही होंगे, मतलब वेरिएशन बहुत कम होंगे। जबकि यहां पर क्या है, जैसे मैं बात करूं ह्यूमंस में, ये मान लीजिए मदर है, ये मान लीजिए फादर है, तो जो बच्चा बनेगा उसमें कुछ यहां से कैरेक्टर्स आएंगे, कुछ यहां से आएंगे, मतलब वेरिएशन के जो चांसेस होंगे वो क्या होंगे, ज्यादा होंगे। क्लियर है क्या, क्लियर है क्या, समझ में आ गई? ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं सबसे पहले दोस्तों असेक्सुअल मेथड कितने टाइप के होते हैं। तो असेक्सुअल मेथड बहुत अलग-अलग टाइप के हैं, जैसे फिजन, ये फिजन भी दो टाइप का होता है, बाइनरी फिजन और मल्टीपल फिजन, ठीक है दोस्तों। फ्रेगमेंटेशन एक मेथड है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का, अलैंगिक जनन का, अलैंगिक प्रजनन का। बडिंग एक मेथड है, स्पोर फॉर्मेशन एक मेथड है, रीजनरेशन एक मेथड है, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन एक मेथड है। अब यार आप लोग मुझे बताइए, अभी मैंने बताया हाइड्रा एक एनिमल का नाम है जो कि किससे मेथड कर, जो कि किस मेथड से रिप्रोडक्शन करता है, बडिंग मेथड से। लेकिन अभी इस वीडियो में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, reproduction in plants, पादप में प्रजनन कैसे होता है। तो केवल मैं आप लोगों को उन वाले मेथड के बारे में बताऊंगा जिनसे प्लांट रिप्रोड्यूस करते हैं। तो प्लांट सेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस करते हैं, असेक्सुअली भी। तो मैं पहले असेक्सुअल मेथड के बारे में बता देता हूं जिनसे प्लांट रिप्रोडक्शन करते हैं। हालांकि सबका मैं थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूं। ज्यादा इंफेसाइज हम लोग किस वाले मेथड पे करेंगे, जिनके माध्यम से प्लांट यानी पादप प्रजनन करते हैं। वैसे मैं आप लोगों को ऑलमोस्ट आप लोगों को पूरा ही बताऊंगा। चलिए देखो, तो सबसे पहला मेथड है बाइनरी फिजन यानी द्विअंगी विभाजन, या इसको द्विविखंडन भी बोलते हैं, ठीक है। इसको हम लोग द्विविखंडन भी बोलते हैं। सर इस मेथड में क्या होता है, तो ये वाला मेथड है ना, इस वाले मेथड से कौन रिप्रोड्यूस करता है, जो यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म होते हैं ना, यानी एक कोशिकीय जीव, यानी ऐसे जीव जो केवल एक कोशिका से मिलकर बना हुआ है। जैसे बैक्टीरिया की अगर हम लोग बात करें, बैक्टीरिया, जिसे आप लोग हिंदी में जीवाणु बोलते हैं। तो ये बैक्टीरिया कैसे रिप्रोड्यूस करता है? बैक्टीरिया जैसे एक सिंगल सेल है तो ये आप लोगों का दो पार्ट में टूट जाएगा, तो इसको हम लोग बोलेंगे बाइनरी फिजन यानी द्विविखंडन, ठीक है। तो बेसिकली एक कोशिका अगर दो कोशिका में टूट रही है तो इस प्रकार के रिप्रोडक्शन को आप लोग बोल देंगे बाइनरी फिजन। सर इस वाले मेथड से रिप्रोडक्शन कौन-कौन करता है? अमीबा एक जीव है जो इसी मेथड से करता है, पैरामीशियम भी इसी मेथड से करता है, युगलेना भी इसी मेथड से करता है। कहानी क्लियर? अब एक चीज आप लोग बात को समझिएगा, ये युगलेना क्या है दोस्तों? ये एक एल्गी है, ये एक शैवाल है। क्लियर है क्या? अब आप लोग बोलेंगे सर शैवाल क्या होते हैं? दोस्तों एल्गी एक प्रकार के प्लांट होते हैं, ऐसे प्लांट जिनमें रूट यानी जड़ नहीं पाई जाती है, पत्तियां नहीं पाई जाती, तने नहीं पाए जाते। बट दोस्तों इस एल्गी की विशेषता यह है कि जितने भी एल्गी होते हैं ना वो मल्टी सेलुलर होते हैं, बहुकोशिकीय होते हैं, जिनको आप लोग प्लांट बोलने वाले हो। तो बेसिकली ये प्लांट, इसको हम लोग प्लांट के अंदर में नहीं रखेंगे। कारण क्या है? क्योंकि एक यूनिसेलुलर है, एक कोशिकीय है, ठीक है। चलो आ जाओ, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं मल्टीपल फिजन। तो मल्टीपल फिजन में क्या होगा? एक कोशिका से बहुत सारी कोशिका बन रही है। तो इस मेथड से रिप्रोडक्शन कौन-कौन करते हैं? प्लाज्मोडियम इस मेथड से करते हैं। एल्गी जो होते हैं वो भी इस मेथड से करते हैं। चलिए ज्यादा इंफेसाइज हम लोग किस पे करेंगे? प्लांट वाले पे करेंगे, ध्यान रखना। नेक्स्ट है बर्डिंग मेथड। तो बर्डिंग मेथड मैंने आप लोगों को बता दिया। जैसे एक एग्जांपल समझ लीजिए, हाइड्रा एक एनिमल है, इसमें कुछ दोस्तों बर्ड जैसा कुछ निकलेगा, फिर ग्रो होके ग्रो होके ग्रो होके ये पूरा यहां से टूट जाएगा। तो एक नया बच्चा बन गया ना, नया ऑफस्प्रिंग बन गया ना। तो इस मेथड को आप लोग बोलेंगे बर्डिंग मेथड यानी मुकुलन विधि। और अगर आप लोगों से पूछा जाए इस मेथड से रिप्रोडक्शन कौन करता है, इसका फेमस एग्जाम्पल क्या है? हाइड्रा है। अभी बाकी के बारे में हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि अल्टीमेटली हम लोगों को उन मेथड के बारे में ज्यादा ध्यान लगाना है जिनके माध्यम से plant reproduction करता है यानी पादप प्रजनन करता है। ओके, आ जाओ। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं स्पोर फॉर्मेशन। यस, ये एक ऐसा मेथड है जिसके माध्यम से कई plant reproduction करते हैं, प्रजनन करते हैं। इवन प्लांट ही नहीं, बहुत सारे फंगस यानी कवक जो होते हैं वो इस मेथड से रिप्रोडक्शन करते हैं। अब आप लोग बोलोगे कि सर ये मेथड होता क्या है, थोड़ा समझाइए। आइए मैं आप लोगों को समझाता हूं। जैसे प्लीज आप लोग मेरी बात को ध्यान से समझिए। यहां पर आप लोगों को एक डायग्राम दिया हुआ है। ये डायग्राम जो दिया हुआ है वो किसका दिया हुआ है? एक फंगस का दिया हुआ है, जिसे आप लोग हिंदी में क्या बोलते हैं? कवक बोलते हैं। समझ में आ गया? जैसे कभी आप लोग ब्रेड को खुले में रखते हो तो आप लोग देखते हो ना उस पर ग्रीन कलर, ग्रेइश कलर का सा कुछ हो जाता है। वो क्या होता है? उस पर फंगस ग्रो कर जाता है, कवक ग्रो कर जाता है। लेकिन जब आप लोग इसको माइक्रोस्कोप से बड़ा करके देखोगे तो उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा नजर आएगा। क्लियर है क्या?
अगर आप लोग देखोगे इस कवक के ऊपर एक फुटबॉल जैसा स्ट्रक्चर आप लोगों को नजर आ रहा है क्या दोस्तों? ये जो फुटबॉल जैसा स्ट्रक्चर है इसको आप लोग बोलते हैं स्पोरेंजियम। क्या बोलते हैं इसको? लिख लीजिए, इसको बोलते हैं स्पोरेंजियम, ठीक है। अब होता क्या है, इस स्पोरेंजियम के अंदर बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स पाए जाते हैं जिन्हें आप लोग क्या बोलते हैं, स्पोर्स बोलते हैं, और हिंदी में इन्हें आप लोग क्या बोलते हैं, बीजाणु बोलते हैं। तो जब इनको फेवरेबल कंडीशन मिलती है तो ये जो स्पोरेंजियम है, ये जो फुटबॉल है वो टूट जा फूट जाती है और इसके अंदर से ये स्पोर्स क्या हो जाते हैं, बाहर आ जाते हैं। जैसे आप लोग देख रहे हो इस फुटबॉल के अंदर कौन बैठा है, स्पोर्स बैठे हैं, बीजाणु बैठे हैं। तो जब ये बीजाणु किसी सरफेस पे गिरेंगे तो वहां पर नया फंगस यानी नया कवक ग्रो कर जाएगा। क्लियर? तो सेम प्लांट में भी होता है, कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनमें ये स्पोरेंजियम मिलेगा, तो जब उनको फेवरेबल कंडीशन होगी, जैसे एक प्रॉपर टेम्परेचर होगा, प्रॉपर ह्यूमिडिटी होगी, तो ये आप लोगों का फुटबॉल फूट जाएगी, तो इसके अंदर से पार्टिकल बाहर आ जाएंगे, तो एक नया प्लांट बन जाएगा। क्लियर? तो आप लोगों से अगर एग्जाम में पूछा जाए कि कौन-कौन से प्लांट है, कौन-कौन से पादप है जो इस वाले मेथड से रिप्रोडक्शन करते हैं, तो आप लोग इसके कुछ विशेष एग्जाम्पल ध्यान रखिए दोस्तों। जैसे राइजोपस तो क्या है, फंगस है, कवक है, है ना, लेकिन अभी हमारी पूरी चर्चा का विषय क्या है, प्लांट है। तो कौन-कौन से प्लांट इस वाले मेथड से अप्लाई करते हैं, मतलब इस वाले मेथड से रिप्रोडक्शन प्रजनन करते हैं। एक तो मोजेस, ये एक प्लांट का नाम है। लीवर what, ये भी एक प्लांट का नाम है। कुछ कुछ ग्रीन एल्गी भी होती है जो इनसे रिप्रोडक्शन करते हैं, बट आप लोग ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके एग्जांपल्स याद रखिएगा। समझ गए बात को? क्लियर? बहुत बढ़िया। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं फ्रेगमेंटेशन, विखंडन। सर इस मेथड से भी कोई plant reproduction करता है क्या? बिल्कुल, इस मेथड से भी कई plant reproduction करते हैं। बेसिकली इस मेथड से रिप्रोडक्शन कौन से वाले प्लांट करते हैं? एल्गी, जिसे आप लोग हिंदी में बोलते हैं शैवाल। सर ये एल्गी का चक्कर समझ में नहीं आ रहा, प्लीज बताओ। देखो जब मैंने आप लोगों को Plant Kingdom पढ़ाया था, एक वीडियो में करवा चुका हूं ना आप लोगों को Plant Kingdom का, इवन आप लोग देखोगे लाइव चैट में वो वीडियो भी आपको नजर आ रहा है Plant Kingdom. तो दोस्तों Plant Kingdom में मैंने आपको पढ़ाया था कि जो एल्गी होते हैं ना वो एक प्रकार के प्लांट ही होते हैं। इन प्लांट की क्या विशेषता होती है? बहुत सिंपल होता है, ना ही इनमें रूट पाई जाती जड़, ना ही पत्तियां, तना, फूल वगैरह कुछ भी नहीं पाए जाते, बहुत सिंपल। जैसे कई बार आपने देखा होगा पानी पे हरे हरे से कुछ ग्रो कर जाता है ना वो, तो वो क्या है, एक एल्गी है, शैवाली है, ठीक है। तो एल्गी भी अलग अलग प्रकार के होते हैं, ग्रीन एल्गी हरे शैवाल, ब्राउन एल्गी भूरे शैवाल, रेड एल्गी लाल शैवाल, है ना। तो कुछ एल्गी है जो इस मेथड से क्या करेंगे, रिप्रोडक्शन प्रजनन करेंगे। इस मेथड का नाम है फ्रेगमेंटेशन और हिंदी में हम लोग इसको बोलेंगे विखंडन। सर इस फ्रेगमेंटेशन मेथड में क्या होता है थोड़ा सा समझाइए, आइए मैं आपको समझाता हूं। दोस्तों एक एल्गी बता रहा हूं जिसका नाम है स्पाइरोगायरा। ये स्पाइरोगायरा क्या है? एक एल्गी का नाम है, एक शैवाल का नाम है। सर ये एल्गी कौन से कलर की होती है? ग्रीन कलर की होती है। तो यह एक ग्रीन एल्गी यानी हरे शैवाल का क्या है? नाम है, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए दोस्तों ये पानी में है ग्रीन एल्गी, ऐसे मान लीजिए पानी में कुछ फोर्स वगैरह, फो, कुछ फोर्स लगा, कुछ फोर्स लगने की वजह से देखो दो पार्ट में टूट गया ना। जैसे मान लो ये ऐसे था पूरा का पूरा स्पाइरोगायरा, ऐसा स्ट्रक्चर था, पानी का फोर्स लगा मान लो इसे टूट गया, तो ये अलग हो गया, ये अलग हो गया, तो इसका रिप्रोडक्शन हो गया ना, इससे बच्चे बन गए ना। तो देखो ये और ये अलग हो गए। तो इस मेथड को आप लोग बोलेंगे फ्रेगमेंटेशन। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए कौन सा प्लांट है या कौन सा एल्गी है जो इस मेथड से रिप्रोडक्शन करता है, आप लोगों को ये नाम याद रखना है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पाइरोगायरा। समझ में आ गई बात को? तो स्पाइरोगायरा। दोस्तों कुछ कुछ हाइड्रा भी इस वाले मेथड से रिप्रोडक्शन करते हैं, बट अभी हम लोग एनिमल्स की बात नहीं कर रहे हैं, अभी इस वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं प्लांट की यानी पादप की। क्लियर है क्या? और यार दोस्तों सेशन को लाइक और शेयर नहीं करते आप, है ना, ये गलत बात है ना यार, आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं मैं। चलिए बहुत बढ़िया, आ जाओ। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं रीजनरेशन मेथड। सर ये भी एक प्रकार का असेक्सुअल मेथड है, अलैंगिक प्रजनन का ही एक प्रकार है, बट इस मेथड से जो रिप्रोडक्शन करते हैं वो कौन करते हैं? वो एक एनिमल है जिसका नाम है प्लेनेरिया, वो करता है। सर कैसे करता है बताना। जैसे देखो ये एक एनिमल है प्लेनेरिया, जैसे मान लो इसका ये वाला पार्ट कट हो गया, ये वाला पार्ट कट हो गया, तो ऊपर वाला जो ये पार्ट है ना इतना सा बचा, तो दोस्तों ये रीजनरेट होके वापस पूरा का पूरा पार्ट बना लेगा ये। जैसे केवल बीच वाला पार्ट था ना, ये बीच वाला पार्ट, ये बीच वाला पार्ट, तो बीच वाला पार्ट पूरा होके वापस पूरा का पूरा प्लेनेरिया बना लेगा, नीचे वाला पार्ट है ना इससे पूरा का पूरा वापस प्लेनेरिया बन जाएगा। तो इस वाले मेथड से रिप्रोडक्शन प्रजनन कौन करता है? प्लेनेरिया करता है। लेकिन प्लेनेरिया क्या है? एक एनिमल है। हम लोगों को प्लांट वाले ही देखना है, तो प्लांट वाले मैं बता रहा हूं आप लोगों को। नेक्स्ट है वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। ये इस मेथड, ये भी एक, एक प्रकार का असेक्सुअल मेथड है यानी अलैंगिक तरीका है, और इस वाले मेथड से कौन रिप्रोडक्शन करता है? प्लांट करता है। कुछ कुछ प्लांट होते हैं जो इस वाले मेथड से रिप्रोडक्शन करते हैं। इस वाले मेथड में होता क्या है, देखो समझो मेरी बात को। आ, जैसे आप लोग मुझे बताओ, गुलाब है, आपने देखा होगा गुलाब का अगर आप टहनी काट के यानी स्टेम काट के कहीं पर लगा दोगे तो वहां से पूरा का पूरा पौधा उग जाएगा ना। तो इस प्रकार के रिप्रोडक्शन यानी इस प्रकार के प्रजनन को ही आप लोग बोलते हैं वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए वेजिटेटिव प्रोपेगेशन, जिसे आप लोग हिंदी में वानस्पतिक जनन बोलते हैं, इसमें क्या होता है, तो कोई कोई प्लांट होते हैं जिनका स्टेम काट कर अगर आप लोग कहीं पर लगा दोगे तो पूरा का पूरा प्लांट बन जाएगा। कोई कोई प्लांट ऐसे होते हैं जिनके आप लोग रूट जड़ से पूरा का पूरा प्लांट बना सकते हो। कोई कोई प्लांट ऐसा होता है जैसे लीफ, उसकी पत्ती से पूरा का पूरा प्लांट बना सकते हो। जैसे स्टेम का तो मैंने आपको एग्जांपल दे ही दिया, पत्ते का तो आपको एग्जांपल दे ही दिया, सॉरी तने का तो एग्जांपल दे ही दिया। जैसे गुलाब की टहनी तना काट के लगाओगे ना तो पूरा का पूरा गुलाब का पौधा बन जाएगा। दोस्तों लीफ यानी पत्तियों से कौन रिप्रोडक्शन करता है, इसका बहुत फेमस एग्जांपल है ब्रायोफाइलम। ठीक है, ब्रायोफाइलम, हिंदी में इसको ब्रायोफाइलम ही बोलेंगे। जैसे इसमें क्या होगा, इस प्लांट की अगर पत्ती गिर पत्ती गिर गई कहीं पर तो वहां पर पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, प्लांट आपका प्रोड्यूस हो जाएगा। समझ में आ गया क्या? जैसे स्वीट पोटैटो जो होता है वो भी इसी मेथड से रिप्रोडक्शन करते हैं, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन से। ओनियन भी इसी से करते हैं, पाइनएप्पल भी इसी से करते हैं, बनाना भी इसी से करते हैं। तो ये एग्जाम्पल्स है इस वेजिटेटिव प्रोपेगेशन यानी वानस्पतिक जनन से, इस मेथड से रिप्रोडक्शन करने वाले प्लांट्स के। क्लियर है क्या? चले आगे आ जाओ। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, तो ये तो मैंने आप लोगों को कुछ असेक्सुअल मेथड बताए, अब बात करेंगे सेक्सुअल मेथड की। दोस्तों सेक्सुअल मेथड में, मतलब मैं एक चीज और पूछूं कि सेक्सुअल मेथड में कुछ और डेफिनेशन बताओ, यानी लैंगिक जनन में क्या होता है। दोस्तों सेक्सुअल मेथड में किसका निर्माण होता है, गैमेट्स का निर्माण होता है। किसका? गैमेट्स का निर्माण होता है। अब आप लोग बोलेंगे गैमेट्स क्या? आ, जैसे मेल की बॉडी में कुछ निर्माण होगा, फीमेल की बॉडी में कुछ निर्माण होगा। जैसे आप लोगों को बताऊं मैं, आ, फीमेल गैमेट कौन होता है अगर ह्यूमंस की बात करें, एग, अंडाणु। और मेल गैमेट कौन होता है, स्पर्म यानी शुक्राणु। तो दोनों जाके मिलते हैं ना, दोनों जाके मिलते हैं ना। तो कुल मिला के सेक्सुअल रिप्रोडक्शन यानी लैंगिक जनन में क्या होता है, गैमेट्स का निर्माण होता है। अब समझते हैं प्लांट में सेक्सुअल मेथड या सेक्सुअल reproduction in plant. कौन कौन से प्लांट है जो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं यानी लैंगिक जनन करते हैं, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता क्या है, आइए हम लोग समझते हैं। चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कौन से प्लांट ऐसे होंगे जो सेक्सुअली रिप्रोडक्शन कर पाएंगे यानी जो लैंगिक जनन कर पाएंगे, वो वाले प्लांट ही सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर पाएंगे, लैंगिक जनन कर पाएंगे जिनमें फ्लावर पाया जाता है यानी जिनमें पुष्प पाया जाता है। तो बेसिकली आप लोगों को सबसे पहले इस फ्लावर यानी पुष्प के बारे में समझना पड़ेगा, क्योंकि जिन प्लांट में पुष्प पाया जाएगा वो ही क्या कर पाएंगे, ये कर पाएंगे। चलो आ जाओ। चलो अब सिंपल सी बात समझो, एक एक पार्ट में आपको समझा रहा हूं। यहां पर आप लोग फ्लावर देख पा रहे हो, ये येलो कलर की क्या दिख रही है आप लोगों को? सर ये पंखुड़ियां दिख रही है। पंखुड़ियां जो होती है उनको इंग्लिश में आप लोग क्या बोलते हो, पीटल बोलते हो। तो यहां पर लिखा हुआ है क्या पीटल? चलो कोई बात नहीं है, अभी आगे वाले एक और डायग्राम है आगे वो भी बताऊंगा। देखो ये वाला डायग्राम भी अभी वो भी बताऊंगा, टेंशन मत लो, ठीक है। आप ध्यान से देखो, ये जो फ्लावर होता है ना, ये प्लांट का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, मतलब जिन प्लांट में फ्लावर होता है ना, वो क्या कर पाएंगे, इसी से रिप्रोडक्शन करेंगे, इसी से क्या करेंगे, प्रजनन करेंगे। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इसी में मेल पार्ट भी पाया जाता है, फीमेल पार्ट भी पाया जाता है। जैसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपने जब ह्यूमंस में पढ़ा था तो आप लोग होता है मेल पार्ट से स्पर्म निकलता है, फीमेल पार्ट में जाता है, समझ रहे हो बात को। तो यहाँ पर फ्लावर में ही मेल पार्ट है, फ्लावर में ही फीमेल पार्ट है। क्वेश्चन ये आता है कि सर फ्लावर में फीमेल पार्ट कौन सा है, तो जस्ट इसका बीच वाला भाग है ना, देखिए जिसको मैं आउटलाइन कर रहा हूं, है ना, देखो ये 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 पूरा का पूरा है ना, ये पूरा का पूरा क्या है, फीमेल पार्ट है। तो सर इस फीमेल पार्ट का कुछ नाम है क्या? बिल्कुल दोस्तों, फीमेल पार्ट को हिंदी में हम लोग बोलते हैं स्त्री केसर। क्या बोलते हैं? स्त्री केसर बोलते हैं। इसको इंग्लिश में किस नाम से जाना जाता है? पिस्टिल के नाम से जाना जाता है। क्या इसका और भी नाम है क्या? बिल्कुल, इसको आप लोग कार्पेल के नाम से भी जानते हैं। ठीक है क्या? ठीक है। अब बात आती है सर इसमें मेल पार्ट कौन सा है, मैं बताता हूं दोस्तों। ये आप लोग देख पा रहे हो, ये कुछ निकल रहा है धा, धागे जैसा स्ट्रक्चर और इसके एंड में कुछ है। तो ये पूरा का पूरा देखो, ये पूरा का पूरा, ये पूरा का पूरा, पूरा का पूरा क्या है, ये मेल पार्ट है। इसका मैं अलग से बनाता हूं, इसको मैं निकाल के अलग से बनाऊं तो एक तो ये ऊपर वाला ये वाला पार्ट आ जाएगा, देखो ये वाला पार्ट आ गया, और नीचे से धागे जैसी संरचना ये, तो ये पूरा का पूरा क्या है, मेल पार्ट है। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए फ्लावर के मेल पार्ट को क्या बोलते हैं, स्टेमेन, और हिंदी में इसको बोलते हैं पुंकेसर। तो आग घटना कैसे होती है सारी की सारी मैं चीजें बताता हूं आप लोगों को। देखो देखो मैं इधर अलग से बना दूं, इधर देखो, इधर आओ प्लीज, ध्यान से समझो। ये जो फीमेल पार्ट है ना, इसको मैं अलग बना रहा हूं। तो फीमेल पार्ट ऐसा होता है, ठीक है, ये फीमेल पार्ट है, ये क्या है, फीमेल पार्ट है। शॉर्ट में मैंने लिख दिया एफ पी यानी फीमेल पार्ट यानी मादा भाग। दोस्तों ध्यान रखेंगे, फीमेल पार्ट का जो सबसे ऊपर वाला पार्ट है ना, हिस्सा, इसे आप लोग क्या बोलते हैं, स्टिग्मा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्टिग्मा बोलते हैं। और इसे आप लोग हिंदी में बोलते हैं वर्तिकाग्र। क्लियर है क्या? इसे क्या बोलेंगे, वर्तिकाग्र बोलेंगे। ओके, ये बीच में आप लोगों को नली जैसा कुछ दिख रहा है क्या? बिल्कुल। तो इसको बोलते हैं हम लोग स्टाइल, और हिंदी में इसको बोलते हैं वर्तिका। इसको ऐसे याद रख लो कि वर्तिका का अलग ही स्टाइल है ना, तो इसका नाम हो जाएगा वर्तिका। आप लोग दोस्तों बिल्कुल नीचे में बेस में देख रहे हो, ये वाला पार्ट जो होता है इसे हम लोग बोलते हैं ओवेरी, और हिंदी में इसको बोलते हैं अंडाशय। समझ में आ गई बात को? समझ में आ गई दोस्तों। इस ओवेरी के अंदर क्या पाया जाता है? इसके अंदर, इसके अंदर मोतियों जैसी कुछ संरचना पाई जाती है जिसे आप लोग बोलते हैं ओव्यूल। क्या बोलते हैं? ओव्यूल। और हिंदी में आप लोग इसे बोलते हैं बीजांड। तो ये तो मैंने आपको क्या बताया, फीमेल पार्ट के बारे में बताया।
सिमिलरली जो मेल पार्ट है उसके बारे में भी मैं बता देता हूं। मेल पार्ट तो देखो यहां पर बना हुआ है ही, तो मेरे को मेहनत करने की जरूरत नहीं है, चलो मैं कर लेता हूं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इधर देखो, है ना, इधर देखो, ये देखो, ये पूरा का पूरा मेल पार्ट है, तो उसको मैं अलग निकाल लेता हूं ना। ये पूरा का पूरा मेल पार्ट है। तो ये जो पार्ट है ना, ये वाला पार्ट जो है, इसको तो हम लोग बोलते हैं फिलामेंट। क्या बोलते हैं? फिलामेंट, और हिंदी में इसको बोलते हैं आप लोग तंतु। समझ में आ गया? और ये जो ऊपर वाला पार्ट है इसे आप लोग बोलते हैं एंथर, और हिंदी में बोलते हैं पराग कोश। अब क्या काम होता है, जैसे आप लोगों को पता है ह्यूमंस में क्या होता है, मेल बॉडी में इस, से स्पर्म बनता है, शुक्राणु बनते हैं, और ड्यूरिंग सेक्स ये फीमेल बॉडी में जाते हैं। यही तो रिप्रोडक्शन का एक बेसिक, अ, स्टेप है। क्लियर है क्या? ठीक है। तो दोस्तों ये जो एंथर होता है ना, पराग कोश, इनसे क्या बनते हैं, जैसे मेल बॉडी से स्पर्म बनते हैं ह्यूमन में, वैसे यहां पर क्या बनते हैं, इससे छोटे छोटे आप लोग देख पा रहे हो पार्टिकल्स बन रहे हैं, जिसका नाम क्या है, पोलन ग्रेन्स, और हिंदी में इसको हम लोग क्या बोलते हैं, परागकण। परागकण बनते हैं। ठीक है। अब दोस्तों इससे ये परागकण बनके कहां पर जाता है, फीमेल पार्ट में जाता है, फीमेल पार्ट में। तो ये फीमेल पार्ट का जो स्टिग्मा है ना, वर्तिकाग्र, ये परागकणों को अपने से चिपका लेगा। फिर परागकण इसमें नीचे आके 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 इस वाले पार्ट में घुस जाएंगे, ओवेरी में, यानी अंडाशय में। और दोस्तों इस ओवेरी को क्या करेंगे, फर्टिलाइज करेंगे, इसको पकाएंगे। तो जब ये ओवेरी पकेगी ना इस पोलेन ग्रेन परागकण आने की वजह से, तो ये जो ओवेरी थी ना, ये जो ओवेरी थी, अंडाशय जो थे, ओवेरी यानी अंडाशय, तो ये जो पक के ये तो क्या बन जाएगा, फ्रूट बन जाएगा, यानी फल बन जाएगा। और इसके अंदर जो मोतियों जैसी संरचना थी, जिसे आप लोग बोल रहे थे ओव्यूल, जिसे आप लोग बोल रहे थे ओव्यूल, हिंदी में आप लोग जिसको बीजांड बोल रहे थे, ये पक के क्या बन जाएगा, सीड बन जाएगा, जिसे आप लोग हिंदी में क्या बोलेंगे, बीज बोलेंगे। कहानी क्लियर है क्या, बताओ? आप लोग बोलेंगे सर रिप्रोडक्शन हुआ कहां पर? अरे यार दोस्तों बीज बने ना, बीज को बो दो, बन जाएगा नया प्लांट। क्लियर है क्या? बट बीज तब बनेंगे ना जब ये वाली प्रक्रिया होगी, यहां से मेल पार्ट से परागकण निकलकर पोलन ग्रेन्स निकल के फीमेल पार्ट में जाएंगे, तभी तो ये बीज मिलेंगे और बीज डाल के तो नया पौधा बनेगा। तो ये परागकणों का मेल पार्ट से फीमेल पार्ट में जाना क्या कहलाता है, इस प्रक्रिया को बोलते हैं पॉलिनेशन। क्या बोलते हैं? पॉलिनेशन, और हिंदी में परागण। तो सर ये जाते कैसे हैं यहां से यहां पर? दोस्तों हवा के माध्यम से भी जा सकते हैं, हो सकता है दोस्तों कोई तितली है वो इसको उठा के वहां पर ले गई, हो सकता है कोई पक्षी है उसको उठा के यहां पर ले गया। तो इसके आधार पर अलग-अलग नाम भी होते हैं, जो अभी मैं आपको थोड़ी देर में बताने वाला हूं। क्लियर है क्या? तो देखो तो ये हो गया कुल मिला के मेल पार्ट, जिसे आप लोग स्टेमेन बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं पुंकेसर। तो स्टेमेन जो होता है वो कितने पार्ट से मिलके बना हुआ है? दो पार्ट से। एक तो ये एंथर जिसे आप लोग बोलते हैं परागकोश, और ये वाली नली जिसे आप लोग बोलते हैं फिलामेंट और हिंदी में तंतु। कहानी क्लियर है? ठीक है सर। सेम मैं बात करूं जो फीमेल पार्ट है जिसे आप लोग कार्पेल बोलते हो या पिस्टल भी बोलते हो, हिंदी में स्त्री केसर भी बोलते हो, तो ये किन चीजों से मिलकर बना हुआ है? तीन चीजों से मिलकर बना हुआ है। एक तो दोस्तों सबसे ऊपर वाला पार्ट जिसे आप लोग स्टिग्मा यानी वर्तिकाग्र बोलते हैं, फिर ये नीचे वाला पार्ट जिसे स्टाइल हिंदी में वर्तिका बोलते हैं, और फिर ये आप लोगों का सबसे नीचे वाला ओवेरी जिसे अंडाशय बोलते हैं, ये वाला। फिर इसके अंदर होते हैं आप लोग के ओव्यूल। क्लियर है दोस्तों? बताओ सर, आप क्लास टेंथ की बुक से पढ़ा रहे हो? बिल्कुल हाँ। तो बताओ नाइन्थ और टेंथ की एनसीईआरटी से पढ़ाऊं या वो पढ़ाऊं, वो इंजीनियरिंग में वहां से लेकर आऊं? तो सब कुछ एनसीईआरटी है। चले अभी जब एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ना, सर ये क्वेश्चन कहां से आया? सारे एनसीईआरटी से आया। अभी आईसीएआर का पेपर हुआ था टेक्निकल असिस्टेंट का, बच्चे बाहर आके दिमाग खराब हो गया उनको, बोले यार सर इतने खतरनाक क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन एनसीईआरटी का था, कुछ भी नहीं है, बट तुम बस सबसे बड़ा अंग सबसे छोटा अंग अपने आप वो पढ़ के समझते हो, biology आ गई। अरे दोस्तों पढ़ो, एनसीईआरटी इज वेरी इंपॉर्टेंट। और कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करो, railway एसएससी, उसमें आपका कंटेंट जो होना चाहिए वो एनसीईआरटी ओरिएंटेड ही होना चाहिए। समझ में आ गई बात को? तो मैं आपको एनसीईआरटी तो कवर करा के चलता ही हूं, तो आपको तो कोई दिक्कत नहीं है, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जिसमें आप लोगों की गलती हो जाए, अगर आप लोग अच्छे से पढ़ रहे हैं तो। ठीक है, आ जाओ। अब मैंने आपको बताया कि यार ये पॉलिनेशन मेथड क्या है, मैंने आप लोगों को बता दिया कि कोई फ्लावर होता है ना, इसमें जो मेल पार्ट होता है इससे पोलेन ग्रेन्स यानी परागकण को फीमेल पार्ट में ले जाने की प्रक्रिया ही क्या कहलाती है, पॉलिनेशन, परागण कहलाता है। अब दोस्तों परागण दो प्रकार से हो सकता है। यहां पर आप लोग देख रहे हो इस फ्लावर के मेल पार्ट से इस फ्लावर के फीमेल पार्ट में गए हैं, या ऐसे भी तो हो सकता है ना इस फ्लावर के मेल पार्ट से इसी फ्लावर के फीमेल पार्ट में आ जाए, दोनों प्रकार का पॉसिबल है ना। तो इसी के आधार पर जो पॉलिनेशन होता है दो टाइप का होता है, एक तो सेल्फ पॉलिनेशन यानी स्वयं परागण, एक होता है क्रॉस पॉलिनेशन यानी पर परागण। सर सेल्फ पॉलिनेशन क्या होता है समझिए। अब देखो सेल्फ पॉलिनेशन भी आ, देखो मैंने आप लोगों को सॉरी मैंने आप लोगों को ये बोला कि दो ऐसे हो सकते हैं, बट और भी हो सकता है, मैं आपको बताता हूं ये कौन सा है। देखो सेल्फ पॉलिनेशन क्या होता है, समझिए मेरी बात को। सेल्फ पॉलिनेशन का मतलब है एक ही प्लांट में हो रहा है पॉलिनेशन। सर नहीं आया समझ में, कोई बात नहीं। जैसे मान लीजिए ये एक प्लांट है, इसमें ये है फ्लावर नंबर वन, ये है फ्लावर नंबर टू, ठीक है।
तो अगर फ्लावर नंबर वन के मेल पार्ट से फ्लावर वन, फ्लावर वन के फीमेल पार्ट में जाए तो ये भी आपका सेल्फ पॉलिनेशन, स्वपरागण होगा। अगर दोस्तों इस पौधे के इस वाले फ्लावर के मेल पार्ट से इस वाले फ्लावर के फीमेल पार्ट में जाए तब इसको भी सेल्फ पॉलिनेशन, स्वपरागण बोलेंगे। फिर सर क्रॉस पॉलिनेशन क्या होगा? जैसे मान लीजिए एक प्लांट ये रहा, दूसरा प्लांट ये रहा, तो अगर इस प्लांट के इस फ्लावर के मेल पार्ट से दूसरे प्लांट के फ्लावर के फीमेल पार्ट में जाए तब आप लोग इसको क्रॉस पॉलिनेशन यानी पर परागण बोलेंगे, ठीक है। तो सेल्फ पॉलिनेशन दो प्रकार का हो गया, ऑटोगैमी और गीटोनोगैमी। ऑटोगैमी किसको बोलेंगे? उस फ्लावर के मेल पार्ट से उसी फ्लावर के फीमेल पार्ट में जब आ जाए, ठीक है, यानी एक ही पुष्प में सारी की सारी घटना हो रही है, एक ही पुष्प में। जबकि गीटेनोगैमी क्या बोलोगे? एक ही प्लांट के अलग-अलग पुष्पों के बीच में, अलग-अलग फ्लावर के बीच में होता है, तो इसे आप लोग बोलेंगे गीटेनोगैमी। जबकि क्रॉस पॉलिनेशन जो था, जिसे आप लोग एलोगेमी के नाम से भी जानते हो, यहां पर क्या होता है समझिए, देखो देखो यहां पर क्या होगा, एक प्लांट ये रहा, दूसरा प्लांट ये रहा, तो एक प्लांट के फ्लावर से दूसरे प्लांट के फ्लावर में अगर जा रहे हैं पोलन ग्रेन्स परागकण, तो इसको आप लोग बोलेंगे क्रॉस पॉलिनेशन। क्लियर है सर? सारे टीचर मैथ्स रीजनिंग वाले एक्सपेक्टेड पेपर करवा रहे हैं, आप कब करवाएंगे? दोस्तों मंडे से स्टार्ट है दस बजे, science एक्सपेक्टेड पेपर, science संभावित प्रश्न पत्र मंडे से स्टार्ट है, लेकिन उससे पहले पढ़ तो लो, ठीक है, समझ में आ गई। तो दोस्तों अभी जैसे कि मैंने बताया यार, ये पॉलिनेशन है ना, अलग-अलग प्रकार से हो सकता है। हो सकता है दोस्तों हवा के माध्यम से मेल पार्ट से फीमेल पार्ट में चल जाए, हो सकता है कोई चिड़िया मेल पार्ट से फीमेल पार्ट में ले जाए ना, अलग-अलग हो सकता है ना। तो पॉलिनेशन दो प्रकार से हो सकता है, बायोटिक भी और एबायोटिक। बायोटिक का मतलब क्या है, अगर कोई लिविंग लेकर जा रहा है ये वाली चीज है, जैसे मान लो कोई चिड़िया कर दे ये काम, या कोई तोता ये काम कर दे, या आप उठा के ये काम कर दो, तो भैया अगर कोई ये कार्य लिविंग के द्वारा होता है तो इस वाले पॉलिनेशन को आप लोग बोलते हैं बायोटिक पॉलिनेशन, यानी जैविक परागण। एबायोटिक पॉलिनेशन किसको बोलते हैं? जो ऐसी चीज के द्वारा हो रहा है जिसमें लाइफ नहीं होती, जैसे मान लो पानी, बारिश हुई बहुत खतरनाक, तो मेल पार्ट से फीमेल पार्ट में चल जाए पानी के माध्यम से, तो पानी में लाइफ थोड़ी होती है, या हवा के माध्यम से चल जाए तो पानी में लाइफ थोड़ी होती है, वायु में लाइफ थोड़ी होती है। तो बायोटिक भी हो सकता है, एबायोटिक भी हो सकता है। तो कुल मिला के बात है, एक छोटी सी ध्यान रखना, अबायोटिक पॉलिनेशन किसको बोलोगे? जो विंड के माध्यम से हो, रेन के माध्यम से हो या किसी नॉर्मल पानी से हो। और बायोटिक किसको बोलेंगे? जो किसी लिविंग के माध्यम से हो रहा है, हो सकता है चिड़िया के माध्यम से हो सकता है, तितली के माध्यम से हो सकता है, किसी चमगादड़ के माध्यम से हो रहा है। तो इसी आधार पर इनके अलग अलग नाम है। आइए एक एक के बारे में समझते हैं, ठीक है। और दोस्तों ध्यान रखना, जितने भी एंजियोस्पर्म्स, एंजियोस्पर्म किसको बोलते हैं? ऐसे प्लांट जिनमें फ्लावर, जिनमें पुष्प पाए जाते हैं। तो कुल मिला के जितने भी पुष्प पाए जाने वाले प्लांट है उनमें 80% पॉलिनेशन जो होता है ना वो बायोटेक ही, बायोटिक ही होता है, यानी लिविंग के माध्यम से ही होता है। क्लियर? सर कोर्स सस्ता कर दो, अभी मौका बाद में कोई खरीदेगा नहीं, एग्जाम शुरू होने वाला तो मत खरीदो। आपके लिए बेटा सस्ता कर रखा है, कैसे बात करते हो यार, आप ही के लिए, आप ही के लिए है सब कुछ यार, ऐसे ऐसे वो कर, बात करते हो। दोस्तों आप जुड़ के देखो, नहीं मजा आए तो आप बोलना भी, देखो लास्ट में एक डेमो दूंगा मैं, टेंशन मत लिया करो आप, आ जाओ। अब बात करते हैं एबायोटिक पॉलिनेशन जो होगा, यानी अजैविक जो परागण होगा वो कैसे कैसे हो सकते हैं। जैसे दोस्तों पानी के माध्यम से हो सकते हैं, जिस अगर पानी के माध्यम से हो रहा है तो इस प्रकार के पॉलिनेशन को आप लोग बोलेंगे हाइड्रोफिली। अगर कोई पॉलिनेशन हवा के माध्यम से हो रहा है तो इसे आप लोग बोलेंगे एनिमोफिली। अगर कोई पॉलिनेशन कीड़ों के माध्यम से, है ना, ये इंसेक्ट या कीट के माध्यम से हो रहा है तो इसको बोलते हैं एंटोमोफिली। अगर कोई पॉलिनेशन बर्ड्स के माध्यम से हो रहा है तो इसको बोलते हैं ऑर्निथोफिली। अगर कोई पॉलिनेशन चमगादड़ के माध्यम से हो रहा है तो इसको बोलेंगे किरेप्टोरिफिली, ठीक है। अगर कोई पॉलिनेशन स्नेल घोंघे के द्वारा हो रहा है तो इसको बोलेंगे मेलेकोफिली। इतनी चीजें क्लियर है क्या? और बताओ सर, तो अगर कोई आंट चींटी के द्वारा हो रहा है तो इसको आप लोग बोलेंगे मर्मेकोफिली। क्लियर है? और अगर कोई स्नेक सांप के द्वारा हो रहा है तो इसको बोलेंगे ओपियोफिली। क्लियर है? तो ये I hope आपको समझ में आया होगा। इसमें मैंने आप लोगों को फ्लावर का मेल पार्ट भी बताया, फ्लावर का फीमेल पार्ट भी बताया, है ना, असेक्सुअल मेथड भी मैंने बताया। ये जो मेल पार्ट फीमेल पार्ट जो आया वो सेक्सुअल मेथड के अंदर आया। तो ये आप लोग का बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग देखिएगा, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन इससे पूछे जा, जाते हैं। ठीक है दोस्तों, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और दोस्तों डिटेल में मुझसे science पढ़ने के लिए फिजिक्स केमिस्ट्री biology कंप्लीट आप लोगों के लिए वीडियो कोर्स है। डेली आप लोगों की क्लास होती है वन पी एम, आज शाम को पाँच बजे भी है। ठीक है, सुबह मैंने पढ़ाया था सेल का पार्ट नंबर वन, अभी हम लोग पढ़ेंगे सेल का पार्ट नंबर टू। मात्र मात्र छः सौ निन्यानवे में एक साल की वैलिडिटी है, आज लेंगे एक साल तक रहेगा। शानदार आप लोगों को कंटेंट मिल रहा है। जैसे कई बार मैंने स्टार्टिंग में जो स्लाइड दिखाई थी वो फिजिक्स की बताई थी, चाहे आप लोग केमिस्ट्री की स्लाइड देख ले, biology की देख ले, यू वॉन्ट बी डिसअपॉइंटेड, है ना। आप मतलब आपको डिसअपॉइंटमेंट नहीं मिलेगा, बहुत मज़ा आएगा, दिख जाएगी कि मेहनत यार। एक एक स्लाइड में देखो आप लोग के लिए चालीस चालीस मिनट लगते हैं, तो आप ही के लिए बनाया गया है, तो बिल्कुल लीस्ट अफोर्डेबल प्राइस हो सकती है वो यहाँ पर रखी गई है। आप कंटेंट देख सकते हो, बहुत मज़ा आ जाएगा आप लोगों को, कभी जीवन में science का डर आप लोगों को नहीं लगेगा। एक साल की वैलिडिटी है, आने वाले जितने भी पेपर है सब आप लोग, तब तक आप लोगों के लिए वो वीडियो रहेंगे, ठीक है। तो ये आप लोग science magnet प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए, इस कोर्सेज वाले सेक्शन में जाओगे तो ये वाले विंडो मिलेगी, इस पर आप लोग बाय नाउ कर लीजिएगा, ठीक है। Thank you so much, take care, bye bye. अपना ध्यान रखिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स जरूर करिए। Bye bye.